हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने जिस शेयर की बात करने जा रहा हूं, पहला शेयर जो मैंने आपके लिए रखा हुआ है उसका मार्केट कैप है पाँच लाख तिरपन हज़ार आठ सौ तिरपन करोड़ का। एक लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनी है। निफ्टी फिफ्टी का भी ये पार्ट बना हुआ है काफ़ी सालों से। इसके करंट प्राइस की बात करेंगे चार सौ छियालीस रुपये का करंट प्राइस चल रहा है। हाई देखिए चार सौ बावन रुपये का लगाया कंपनी ने, लो दो सौ अट्ठावन रुपये का लगाया। स्टॉक के पीई की बात करेंगे 28.90 का पीई है जो कि डिसेंट दिखता है। बुक वैल्यू की बात करेंगे पचपन रुपये का है। डिविडेंड की बात करेंगे तो एक हैंडसम डिविडेंड देता है, ऑलमोस्ट जितना आपको सेविंग बैंक में पैसा पड़ा रहता है उतना ही करीब करीब ढाई परसेंट से ऊपर का ये डिविडेंड दे देता है। Return return on capital employ, return on equity बहुत बढ़िया है, ट्वेंटी परसेंट से ऊपर इन्होंने मेंटेन करके रखा हुआ है। फेस वैल्यू की बात करेंगे तो एक रुपए का फेस वैल्यू चल रहा है, तो डेफिनेटली आपको स्प्लिट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। मेरे मित्रों, जिस कंपनी की मैं बात कर रहा हूं उसका नाम है आईटीसी लिमिटेड और आईटीसी आपको सभी को पता होगा, Indian tobacco company. ITC is the largest cigarette manufacturer and seller in the country. देखिए सिगरेट पर तो गवर्नमेंट के काफ़ी सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है, पर जो आईटीसी भागता है उसका कुछ लॉजिक है कि इन्होंने जो एक टर्न अराउंड देखने को मिला है, इन्होंने सिगरेट से हट के एफएमसीजी सेक्टर में भी अच्छा हाथ मारा है और एफएमसीजी सेक्टर भी इनका बढ़िया चल रहा है। अब चूंकि हम प्री कोविड लेवल पर आ चुके हैं पूरी तरीके से, तो इनका होटल इंडस्ट्री भी बढ़िया चल रहा है। तो यही रीज़न है कि आईटीसी भी एक अच्छा शेयर है और अच्छा रोल भारत की ग्रोथ पार्टिसिपेशन में पार्टिसिपेट भी करेगा। तो डेफिनेटली एक बार इस शेयर को भी आप कंसिडर करते हैं, कर सकते हैं। चलिए दूसरे शेयर पर चलते हैं। फ्रेंड्स, इसी कैटेगरी में जो मैंने दूसरा दूसरा शेयर चुना हुआ है उसका नाम है दो, उसका नाम है Titan company limited. Market cap की बात करेंगे दो लाख पचास हजार सात सौ दो करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करेंगे दो हजार आठ सौ तेईस रुपए का इसका करंट प्राइस चल रहा है। मेरे मित्रों, मेरे पास्ट वीडियो में जाओगे तो बाईस सौ रुपए के आसपास था। ये पिछले कई सालों से, कई सालों से नहीं बल्कि छः सात महीनों से अगर मैं बात करूँ, एटलीस्ट दो हज़ार पूरे बाईस में तो ये कंपनी यहीं घूमी है, बाईस सौ से लगा के अट्ठाईस सौ, बाईस सौ से लगा के अट्ठाईस सौ। फिलहाल ये ऑल टाइम हाई पे वापस से ये कंपनी आ चुकी है। अगर यहाँ से नीचे आती है तो फिर से ये बाईस सौ देखने को मिलेगा, पर अब ऐसा लगता नहीं है कि बाईस सौ अब दोबारा दिखाएगा। अब डेफिनेटली ये तीन हज़ार को पार करके पैंतीस सौ के आसपास ये कंपनी जाते हुए देखने को मिलेगी। करंट प्राइस की बात करेंगे दो हज़ार आठ सौ तेईस रुपये का है। हाई कंपनी ने अट्ठाईस सौ बयालीस का लगाया, लो कंपनी ने अट्ठारह सौ पच्चीस का लगाया। तो डेफिनेटली ये कंपनियां कुछ ऐसी कंपनियां होती हैं जो डेफिनेटली पोर्टफोलियो का पार्ट बनने के लिए बिल्कुल रेडी रहती हैं, क्योंकि जो इनके रिटर्न आते हैं, जो इसके कंपनी के रिजल्ट्स आते हैं, जो मैनेजमेंट की कमेंट्री आती है, वो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को दिल खुश करने वाली आती है। स्टॉक की पीई की बात करेंगे 77.10 का पीई है। बुक वैल्यू की बात करेंगे एक सौ तैंतीस रुपए का है। डिविडेंड बहुत थोड़ा सा मिलता है, तो डेफिनेटली जो भी डिविडेंड के लिए ऐसी कंपनियां देखते हैं तो उन्हें ऐसी कंपनियों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि डिविडेंड नहीं मिलता है। हालांकि आपको प्राइस में एक अच्छा अप्रिसिएशन देखने को मिलता है।
अगर मैं इस शेयर के return on capital employed, return on equity की बात करेंगे तो दोनों ही ट्वेंटी परसेंट से ऊपर इन्होंने मेंटेन करके रखा हुआ है। फेस वैल्यू की बात करेंगे तो एक रुपए का इसका फेस वैल्यू दोस्तों चल रहा है। क्या बोला मैंने? इसका एक रुपए का फेस वैल्यू चल रहा है। और अभी मैं जिस शेयर की बात कर रहा हूं उसका नाम है टाइटन कंपनी लिमिटेड। जैसा कि मैंने कहा, इसके कुछ बिजनेस की बात कर लेते हैं। India's most respected lifestyle company, it has established leadership position in the watches, jewellery, eyewear categories led by the led by its trusted brands and differentiated customer experience. It was founded in 1984 as a joint venture between Tata Group and Tamil Nadu Industrial Development Corporation, TIDCO के नाम से आप इसे जानते हैं। मेरे मित्रों, मैं इस कंपनी का जो वीडियो है अट्ठारह रुपए से बना रहा हूं, क्योंकि जब मैंने इस कंपनी का मैं स्पेक्ट यूज़ करता हूं, चश्मा यूज़ करता हूं, हालांकि कोई प्रमोशन मैं नहीं कर रहा, पर मैं जो कंपनी का जो पता है आपको, एक स्टॉक मार्केट में सबसे अच्छी चीज़ है मेरे मित्र, जो यूज़ करते हो आप, जो आपको मार्केट में दिखता हो बस उसी का शेयर पकड़ लो। बहुत कुछ देखिए, पता है जब मैंने इसका चश्मा खरीदा था, इससे पहले मैं लेंस कार्ट का चश्मा लेता था, पर लेंस कार्ट में मुझे कुछ खामियां दिखी। इसके बाद मैंने चेक करके टाइटन गया, टाइटन का चश्मा लिया। गुरु आज मैं जब से दो साल हो गए चश्मा लगाते हुए, भाई टाइटन कंपनी में जैसे ही जाता हूँ फ्री में तो पहली बात तो ये सर्विसेज को प्रोवाइड कर देते हैं, बिल्कुल नया सा चश्मा कर देते हैं, मुझे नहीं पता क्या करते हैं ये लोग, ठीक जो भी करते होंगे। पर उस समय शेयर था सोलह सौ रुपए, मैंने देखा गुरु सोलह सौ है, देखते ही देखते अठारह सौ आ गए और आज शेयर आप देख सकते हो अट्ठाईस सौ है। रिटर्न किसको मिल रहा है? पेशेंस, पेशेंस वाले को रिटर्न मिल रहा है, क्योंकि कई बार इस, ये कंपनी सत्ताईस सौ के आसपास आई, पर वापस से ये कहीं ना कहीं कंपनी इक्कीस सौ बाईस सौ के आसपास चली जाती थी, ठीक। पर जिसको पेशेंस, पेशेंस के साथ जिसका बंदे ने होल्ड किया और आज वो रिटर्न में बैठा हुआ है। मेरे मित्र, जो आज की डेट पे टाइटन में हो रहा है कि जो इसने, जिसने पेशेंस के साथ होल्ड किया वो रिटर्न में आज बैठा हुआ है, वैसे ही आने वाले समय में कुछ इस शेयर के साथ भी होगा। इसका मार्केट कैप देखो, ये भी एक लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनी है, पांच लाख सैंतालीस हजार चार सौ इकहत्तर करोड़ की ये कंपनी है। करंट प्राइस की बात करेंगे एक हजार तीन सौ अठारह रुपए का इसका करंट प्राइस चल रहा है। हाई की बात करेंगे एक हजार छह सौ तिहत्तर का है, लो की बात करेंगे ग्यारह सौ पचासी का है। स्टॉक के पीई की बात करेंगे साढ़े बाईस के आसपास का पीई है। बुक वैल्यू की बात करेंगे एक सौ बयासी रुपए का इसका बुक वैल्यू है। डिविडेंड की बात करेंगे two point five eight percent के हिसाब से ये आपको डिविडेंड देता है। Return on capital employed, return on equity इसने ट्वेंटी परसेंट से ऊपर मेंटेन करके रखा हुआ है। फेस वैल्यू की बात करेंगे पांच रुपए का है, तो आपको एक स्प्लिट भी देखने को मिलेगा। और जिस कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ इन्फोसिस की बात कर रहा हूँ, ठीक, जो कंपनी ने हाई लगाया और जो अभी कंपनी ऑलमोस्ट फिफ्टी टू वीक लो के आसपास ही खड़ी हुई है। कंपनी अभी लास्ट मंथ के आसपास अगर मैं बात करूं साढ़े बारह सौ के आसपास भी कंपनी जाते हुए देखने को मिली। फिलहाल अभी ये तेरह सौ के ऊपर होल्ड करके चल रहा है, चल रहा है। मेरे मित्र, अभी जो पेशेंस के साथ इस शेयर को होल्ड करेगा, यकीन मानना रिवॉर्ड भी उसी को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट शेयर पर चलते हैं। हेलो फ्रेंड्स, जो मैंने नेक्स्ट शेयर आपके लिए रखा हुआ है उसका मार्केट कैप देखिए इकसठ हजार नौ सौ ग्यारह करोड़ का है। ये भी कंपनी करीब करीब लार्ज कैप कैटेगरी में ही शामिल होती है। करंट प्राइस की बात करेंगे एक हजार तीन सौ तीन रुपए का इसका करंट प्राइस है। हाई की बात करेंगे तेरह सौ सत्रह का इसने हाई लगाया, लो कंपनी ने सात सौ सोलह रुपए का लगाया। और कंपनी का पीई की बात करेंगे साढ़े सैंतालीस के आसपास का पीई है। बुक वैल्यू की बात करेंगे तो एक सौ सोलह का बुक वैल्यू है।
डिविडेंड की बात करेंगे तो डिविडेंड की वजह से अगर आप जाना चाहते हैं शेयर के अंदर तो डेफिनेटली मत जाना, क्योंकि डिविडेंड केवल पॉइंट थ्री एट परसेंट का है। Return on capital employ, return on equity इन्होंने ट्वेंटी परसेंट से return on capital employ twenty percent से कम है, जो कि है sixteen point nine zero percent पर रिटर्न ऑन इक्विटी इन्होंने बीट किया है ट्वेंटी परसेंट से ऊपर, जो कि है twenty six point five zero percent का। फेस वैल्यू की बात करेंगे, एक रुपए का फेस वैल्यू, और जिस कंपनी की मैं बात कर रहा था टीवीएस मोटर्स, इस पे भी मैं वीडियो इन डेप्थ एनालिसिस इसका भी लाया हूं। तो टीवीएस मोटर पे मैंने लास्ट टाइम भी बोला था कि गुरु इस पे नजर रखने वाला है, तो डेफिनेटली आप नजर रखा करो। कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो कि कहीं ना कहीं इन्वेस्टर से थोड़ा दूर रहती है, पर वो रिटर्न धमाकेदार इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं। इसी श्रेणी में मैं आपसे एक कहना चाहूंगा कि एबीबी इंडिया पर भी आप नजर रखो, खरीदने को नहीं बोल रहा, केवल आप नजर रखो, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। टीवीएस अगर मोटर की बात करूंगा तो engage in the manufacture, two wheelers में कंपनी काम करती है और उसके कुछ एसेसरीज में कंपनी काम करती है। तो मेरे मित्रों, आज मैंने आपके सामने कुछ सीरीज ऑफ स्टॉक्स की बात करी और ये स्टॉक्स काफ़ी हद तक अपने इन्वेस्टर्स को पैसा बना के दे रहे हैं। इनमें अगर मैं इन्फोसिस की बात करूं, अभी नहीं दे रहा है, पर एक डेढ़ साल से कहीं ना कहीं टाइटन भी फंसा हुआ था, टाइटन फिलहाल बाहर आ गया है। तो डेफिनेटली जैसे ही यूएस के अंदर मंदी का आसार खत्म हो जाएंगे, रसिया यूक्रेन का वॉर फिनिश होते हुए देखने को मिलेगा, वैसे ही इन्फोसिस वापस से आपको दो हज़ार रुपये के ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो शायद ये कारनामा 2024 में ही कर दे, देखते हैं कि किस तरीके से ये काम करेगा। मेरे मित्रों, चैनल आप सब्सक्राइब कर देना, वीडियो शेयर कर देना। कल फिर आपके साथ मिलेंगे सेम टाइम सेम चैनल, और आप अपना आशीर्वाद इस CKD stock market news channel पर बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।